कहानी की शुरुआत टैंक से होती है, जो तैयार हो रही होती है, क्योंकि आज उसकी शादी थी, ऊपर से वो प्रेग्नेंट भी थी, इसलिए बहुत ज़्यादा खुश थी। वो आज अपने प्यार फू से शादी करने वाली थी, पर फू तो टैंक की स्टेप सिस्टर के साथ मज़े मार रहा होता है। शाओ बोलती उस टैंक को पता चल गया तो बाहर से सब टैंक भी सुन रही होती है। फू बोलते क्या फ़र्क पड़ता है, मैं तो शादी उसकी प्रॉपर्टी की वजह से कर रहा हूँ। शाओ बोलती है, एक बार प्रॉपर्टी तुम्हारे नाम हो जाए फिर मुझसे शादी कर लेना। फू बोलता है, तुम्हारे लिए ही तो सब कर रहा हूँ ना जान। तभी टैंक अंदर आ जाती है, ये सब क्या चल रहा है? शाओ बोलती है, मैं तो अपने जीजू को तैयार कर रही थी। टैंक बोलती है, मैंने सब कुछ सुन लिया है। शाओ टैंक को थप्पड़ मारती है, अच्छा हुआ तुम्हें सच पता चल गया। टैंक फू को बोलती है, तुम ऐसा कैसे कर सकते हो? पर वो तो टैंक को किक मार देता है। शाओ बोलती है, अपनी मोम के बारे में सोचो, वैसे भी वो मरने की कगार पर है। टैंक बोलती है, मेरे बारे में ना सही, कम से कम हमारे बच्चे के बारे में तो सोचा होता। फू बताता ये मेरा बच्चा नहीं है, पता नहीं तुम उस रात किस आदमी के साथ थी। ये सब सुनकर टैंक को गुस्सा आ जाता है, वो शाओ का गला पकड़ लेती है, आज मैं तुझे नहीं छोड़ूंगी। पर फू बोतल से हिट कर देता है। टैंक को पेन हो रहा था, वो रिक्वेस्ट करती है, प्लीज मुझे हॉस्पिटल ले जाओ। फू बोलता है, एक बार शादी हो जाए उसके बाद ले जाऊंगा। फू शाओ को बोलता है, इसका हुलिया ठीक कर कर ले आओ। फू और टैंक आते हैं, सभी इन दोनों को देख रहे होते हैं। फू से पूछा जाता है, क्या तुम टैंक को अपनी वाइफ के तौर पर एक्सेप्ट करना चाहोगे? तो फू हाँ बोल देता है। पर जब ये सवाल टैंक से पूछा जाता है तो वो कुछ नहीं बोल रही होती। फू उसका हाथ पकड़कर बोलता है, जल्दी से हाँ कहो। पर टैंक को उसका धोखा याद आ जाता है और ना बोल देती है। शाओ आकर बोलती है, ग्रैंडपा ने सारी प्रॉपर्टी तुम्हारे नाम कर दी, वरना ये शादी कभी नहीं होती, जल्दी से अब हाँ बोल दो। पर टैंक बोलती है, हाँ मैं आज शादी करूंगी, पर फू से नहीं शैन से, क्योंकि यही मेरे बच्चे का होने वाला डैड है। टैंग ने तो ये ऐसे ही रैंडमली कह दिया था क्योंकि उसे पता था कभी भी शैन उससे शादी नहीं करेगा। फू बोलता है, ये गु फैमिली का नाजायज बेटा है। शैन बोलता है, हाँ मैं टैंग से शादी करने को तैयार हूँ। शैन टैंग के पास आ जाता है। टैंग तो फू को पकड़ने वाला था। शैन बोलता है, अब ये मेरी है तो इससे दूर रहना। शैन टैंग के फेस पर ब्लड देखकर बोलता है, क्या हुआ? तभी टैंग बेहोश हो जाती है। शैन सोचता है, फाइनली तुम मेरे पास आ गई, अब मैं तुम्हें कुछ भी नहीं होने दूंगा। शैन टैंक को उठाकर ले जाता है। डैड तो देखते ही रह जाते हैं। टैंक हॉस्पिटल में होती है, वो अपने बेबी के बारे में पूछती है। शैन बोलता है, वो एकदम ठीक है, पर मुझे ये बताओ तुम मुझसे शादी क्यों करना चाहती हो? टैंग बोलती है, एक डील है तुम्हारे लिए, मेरे पास बहुत सारी प्रॉपर्टी है जिससे तुम्हें बहुत फायदा होगा, तुम मेरे साथ एक साल रहो, उसके बाद हम डिवोर्स ले लेंगे, इस शादी से तुम्हें भी फायदा होगा। एक्चुअली मैं टैंग को अब फू और शाओ से रिवेंज लेना था क्योंकि उन लोगों ने टैंग के बेबी को मारने की कोशिश की थी। ये सब शैन भी जानता था, इसलिए बोलता है, मैं सोच कर बता दूंगा।
टैंग को कॉल आता है, ग्रैंडपा की तबीयत ठीक नहीं है। नेक्स्ट सीन में शाओ एक लेडी को मार रही होती है। तुम्हारी हिम्मत कैसे हो गई मेरे सामने बोलने की? टैंग आकर उसे चाटा लगा देती है। तुम ये सब क्या कर रही हो? शाओ बोलती है, तुम्हारी हिम्मत मुझे मारने की। तभी यहाँ डैड आ रहे होते हैं तो शाओ जानकर गिर जाती है, जैसे उसे अभी थप्पड़ लगा हो। डैड बोलते हैं, तुमने शाओ को मारा कैसे? और वो टैंग को चाटा लगा देते हैं। टैंग तो देखती रह जाती है, उसके डैड उसे कैसे मार रहे हैं। डैड बोलते हैं, तुम्हारी वजह से ग्रैंडपा की तबीयत बिगड़ गई है। टैंग बोलती है, मुझे उनसे मिलना है। वो ग्रैंडपा के पास आती है, माफ करना, मेरी वजह से आपकी हेल्थ खराब हुई। ग्रैंडपा बोलते हैं, कोई बात नहीं, वैसे फू से अच्छा वो शेन है, मेरी तो उम्र हो गई है, पर मुझे पता है सभी तुम्हें बुली करते हैं, इसलिए मैं सारी प्रॉपर्टी तुम्हारे नाम करना चाहता हूँ। ग्रैंडपा टैंग को प्रॉपर्टी के पेपर देते हैं। तभी यहाँ शाओ आती है, क्या बात है, आपको मेरा ख्याल ही नहीं है, और पेपर ले लेती है और फू ने टैंग को पकड़ कर रखा होता है। शाओ बोलती है, इसीलिए मैं आपको पसंद नहीं करती, आपके दिल में एक ही पोती है, मेरा क्या होगा, ये सब तो मुझे भी मिलना चाहिए ना। टैंग बोलती है, छोड़ दो मुझे, ये तुम सही नहीं कर रही हो। ग्रैंडपा टैंग को बचाने आते हैं, लेकिन फू उन्हें धक्का दे देता है। शाओ बोलती है, आपको पता है ना ये बच्चा शैन का नहीं है, पता नहीं आपकी फेवरेट पोती किसके साथ मुंह काला करवा कर आई है। ये सुनकर ग्रैंडपा की तबीयत बिगड़ने लग जाती है। शाओ बोलती है, आप साइन कर दीजिए। ग्रैंडपा बोलते हैं नहीं, पर वो जबरदस्ती कर कर पेपर पर साइन करवा लेती है, अब सब मेरा होगा। फू बोलता है, तुम मुझे भूल रही हो। ग्रैंडपा की तो डेथ हो जाती है। फ्यूनरल में टैंक रो रही होती है। डैड बोलते हैं, तुम्हारी वजह से ही सब हुआ है, इसलिए यहीं पर रहना। तभी यहाँ फू और शाओ भी आ जाते हैं। शाओ ने तो रेड ड्रेस पहना होता है। टैंग बोलती है, तुम यहाँ आई भी कैसे? शाओ बोलती है, ग्रैंडपा की अस्थियाँ हैं, क्या मैं फेंक दूँ? टैंग बोलती है, तुम ऐसा कैसे कर सकती हो? शाओ बोलती है, मैं कुछ भी कर सकती हूँ, जल्दी से पेपर पर साइन करो ताकि सब मेरा हो जाए। टैंक कर देती है। फिर भी शाओ अस्थियों को वहीं फेंकने लग जाती है। उस बुड्ढे ने सब तुम्हारे नाम कर दिया, सोचा भी कैसे मैं अस्थियां तुम्हें दे दूंगी। टैंग रोने लग जाती है, तुम दोनों को मैं नहीं छोड़ूंगी। तभी यहाँ शैन आता है, मैं रिवेंज में तुम्हारी हेल्प कर सकता हूँ, पर तुम कभी डिवोर्स नहीं दे सकती। टैंग बोलती है, तुम ऐसा क्यों कर रहे हो? शैन बोलता है, क्योंकि तुम मेरे बच्चे की माँ बनने वाली हो ना, इसीलिए। टैंग ने तो झूठ बोला होता है, लेकिन इस लड़के ने तो सच में यकीन कर लिया था, इसलिए टैंग हाँ कह देती है। शाओ टैंग के ऑफिस में होती है और सब कुछ फेंक रही होती है। तभी यहाँ टैंग आ जाती है। शाओ बोलती है, अब क्या लेने आई हो, क्योंकि अब सब कुछ मेरा है। टैंग बोलती है, ज्यादा उछलो मत। शाओ टैंग को थप्पड़ मारती है तो टैंग भी शाओ को तमाचा लगा देती है। शाओ बोलती है, तुमने मुझे कैसे मारा? तभी फू आकर टैंग को चाटा लगा देता है और शाओ से पूछता है, तुम ठीक तो हो ना? फू टैंग को बोलता है, तुम यहाँ क्यों आई हो? टैंग बोलती है, ये मेरी कंपनी है। टैंग बोलती है, मैंने कंपनी के लिए डिजाइन्स बनाए हैं, मुझे तो यहाँ आना ही था ना।
फू बोलता है, वो डिज़ाइन तुमने नहीं, शाओ ने बनाए हैं, तुम किसी से भी पूछ सकती हो। टैंग को याद आता है, शादी से पहले टैंग के सारे डिज़ाइन फू ने ले लिए थे। ये बोलकर कि तुम्हें शाओ की हेल्प करनी चाहिए, वो तुम्हारी बहन है। टैंग मना भी करती है, पर फू उसकी नहीं सुनता और स्माइल कर रहा होता है। टैंग समझ जाती है फू ने उस दिन झूठ बोला था, वो आज तक टैंग का बस इस्तेमाल कर रहा था। टैंग बोलती है, मैं तुम्हें नहीं छोड़ूँगी। फू बोलता है, निकलो यहाँ से। तभी यहाँ पर अरब का क्लाइंट आ जाता है और बोलता है, क्या मैं गलत टाइम पर आ गया हूँ? शाओ बोलती है, नहीं तो। अली बोलता है, मैं आपके लिए गिफ्ट लाया हूँ। शाओ बोलती है, ये नेकलेस तो बहुत ही ज्यादा एक्सपेंसिव है, मुझे दे दीजिए। अली बोलता है, तुम कौन हो? ये तो मैं टैंग के लिए लाया हूँ, आज हमारी डील साइन होने वाली थी ना टैंग। शाओ बोलती है, आप गलत समझ रहे हो, टैंग इस कंपनी से जा रही है, अब इस कंपनी को मैं संभालने वाली हूँ। ये सुनकर अली बोलता है, फिर तो मैं आपके साथ डील नहीं कर सकता। फू टैंग को बोलता है, तुम मेरी हेल्प कर दो। टैंग बोलती है, सोच भी कैसे लिया, मैं तुम्हारी हेल्प करूंगी। फू बोलता है, मैं तुम्हें वन मिलियन दूंगा। टैंग अली को बोलती है, ये लोग आपको फंसाने का ट्राई कर रहे हैं मुझे यहाँ पर रख कर। अली गुस्सा करने लग जाता है, आप यहाँ पर काम नहीं कर रही है ना, तो आप मेरी कंपनी में आ जाइए, मैं आपको तीस मिलियन दूंगा। ये सुनकर शाओ के तो कान ही खड़े हो जाते हैं, मैंने वो डिजाइन बनाए थे, टैंग ने नहीं। अली बोलता है, मैं आपके साथ काम नहीं करना चाहता हूँ। टैंग बोलती है, मैं आपको एक अच्छा सा ऑप्शन देती हूँ, आपने गू ग्रुप के बारे में सुना होगा ना, अब से मैं वहीं पर काम करने वाली हूँ। अली बोलता है, मैं तीन साल का कॉन्ट्रैक्ट रेडी करवा देता हूँ। टैंग वहाँ से जाने वाली थी। शाओ बोलती है, तुमने मेरा कॉन्ट्रैक्ट कैसे ले लिया? टैंग बोलती है, thank you. Shao Tang को हिट करने वाली थी, तभी शेन आकर शाओ को तमाचा लगा देता है। वो बोलता है, ये क्या कर रहे हो, किसी औरत पर हाथ नहीं उठाते। शैन बोलता है, ये तुम बोल रहे हो क्या? वो टैंग को बोलता है, तुम्हारी वजह से मुझे इतनी बड़ी डील मिली है, thank you जान। वो बोलता है, मैं नहीं छोड़ूंगा। बॉडीगार्ड्स देखकर पीछे हट जाता है। टैंग बोलती है, ये तो शुरुआत है, एक दिन ये कंपनी भी मैं ले लूंगी। शाओ तो पागल हो जाती है क्योंकि इतना बड़ा कॉन्ट्रैक्ट टैंग को जो मिल गया था। शाओ फू को बोलती है, तुम कुछ भी नहीं कर पाए। फू बोलता है, हम तुम्हारे डैड को सब कुछ बता देते हैं, वही टैंग को मजा चखाएंगे। टैंग शैन को बोलती है, ये कॉन्ट्रैक्ट मेरी तरफ से शादी का तोहफा समझो, तुम्हें ये पसंद आया ना? शैन बोलता है, पर इतना काफी नहीं है, मुझे और कुछ भी चाहिए। वो टैंग के क्लोज आने लग जाता है। टैंग की दिल की धड़कनें तो तेज हो जाती है। वो उसे किस करने वाला था, तभी टैंग को किसी का कॉल आ जाता है। वो कॉल डैड का होता है। डैड बोलते, जल्दी से घर आ जाओ वरना तुम्हारी मोम को तुम दोबारा देख नहीं पाओगी। स्टेप मोम बोलती है, ये सब टैंग ने जानकर नहीं किया होगा। डैड बोलते हैं, उसने मेरी डील कैसे ले ली, आज तो मैं उसे नहीं छोड़ने वाला। शाओ को मजा आ रहा होता है। स्टेप मोम बोलती है, फू की कंपनी के साथ कोऑपरेशन होना चाहिए ताकि हमारी कंपनी ठीक से चल जाए। इसीलिए तो ये लोग टैंग की शादी फू से करवाने वाले थे, पर उसने तो शैन से कर ली थी। इधर शैन बोलता है, मैं भी तुम्हारे साथ चलता हूँ। टैंग बोलती है, मैं सब कुछ संभाल लूंगी।
शन किसी को कॉल करता है, टैंग वहाँ पहुँच जाती है। डैड बोलते हैं, मुझे शाओ ने बताया, इतना बड़ा कॉन्ट्रैक्ट तुमने शन की कंपनी को दिलवा दिया और हमारी कंपनी को लॉस हुआ है, ऊपर से फू भी हमसे नाराज है। टैंग बोलती है, तो मैं क्या करूं? डैड तो उसे एक चाटा लगा देते हैं, मेरी बेटी होकर तुम ऐसा कैसे कर सकती हो? टैंग बोलती, क्या कहा बेटी, मैं आपको याद भी हूँ, आप तो शाओ को ही अपनी बेटी मानते हैं ना? डैड बोलते हैं, तुमने फू से शादी नहीं की, पता है कितनी प्रॉब्लम हो रही है हमें। टैंग बोलती है, मैं उसे शादी भला कैसे करती, उसके साथ तो शाओ सोती है ना मिस्ट्रेस बनकर। ये बात सुनकर डैड कुछ भी नहीं बोलते। टैंग समझ जाती है डैड को सब पता था और उन्हें बोलती है, सब जानते थे, फिर भी मेरी शादी आप फू से करवा रहे थे, आप तो सच में मेरे डैड हो ही नहीं सकते। शाओ बोलती है, हाँ डैड को सब कुछ पता था, पर तुम क्या कर लोगी? डैड बोलते हैं, तुम अभी की अभी जाकर फू से माफी मांगो। टैंग बोलती है, भला ऐसा मैं क्यों करूंगी, आप मुझे कंपनी से बाहर निकाल चुके हो ना, तो अब मैं आपका फायदा क्यों करवाऊंगी? डैड बोलते हैं, तुम्हारी मोम हमारे पास है। टैंग मोम के पास आती है। मोम पूछती है, तुम कौन हो? टैंग बोलती है, मैं आपकी बेटी हूँ। मोम बोलती है, मेरी कोई बेटी नहीं है। एक्चुअली मैं उन्हें टैंग अब याद नहीं थी। टैंग बोलती है, ये आपकी फर्स्ट वाइफ है, आप इनके साथ ऐसा कैसे कर सकते हो? डैड बोलते हैं, तुम्हें अपनी मोम की खातिर फू से माफी मांगनी पड़ेगी। टैंग मान जाती है। तभी यहाँ शाओ आती है, देखा मैं जो चाहती हूँ उसे ले ही लेती हूँ। टैंग शाओ को थप्पड़ मारती है, तुम्हें तो मैं नहीं छोड़ने वाली। शाओ टैंग की मोम को थप्पड़ मारने को बोल देती है। ये देखकर टैंग को गुस्सा आ जाता है। शाओ बोलती है, तुम जब भी मुझे ना खुश करोगी सोच लेना तुम्हारी मोम मेरे हाथों में है, मैं उन्हें कभी भी मार सकती हूँ। टैंग के जाते ही शाओ फू को कॉल करती है। टैंग यहाँ से निकल गई है। शाओ बोलती है, तुम कभी भी मुझसे आगे नहीं निकल पाओगी। शाओ जा रही होती है और अपने बॉडीगार्ड को बोलती है, वो लड़की आए तो मुझे बता देना। पर बॉडीगार्ड को तो कोई बेहोश कर देता है। पब में शाओ एक क्लाइंट से मिलती है जो एक नंबर का लड़की बाज है। शाओ उसे बोलती है, मैंने तुम्हारे लिए एक लड़की का इंतजाम कर दिया है, उसके बाद हमारी डील पक्की हो जाएगी ना? वो क्लाइंट हाँ बोल देता है। शाओ फू को किस कर रही होती है, तभी यहाँ टैंग आ जाती है। फू बोलता है, मुझे तुमसे बात करनी है। वो क्लाइंट तो टैंग को गंदी निगाहों से देख रहा होता है। टैंग फू से माफी मांगकर जाने वाली थी। फू बोलता है, इतनी भी जल्दी क्या है। दूसरी तरफ शेन को पता चल गया था टैंग एक पब में है, इसलिए बोलता है, मुझे उसके पास जाना होगा। इधर फू बोलता है, मैं तुम्हें माफ कर दूंगा, पहले ड्रिंक पी लो। टैंग बोलती है, मैं प्रेग्नेंट हूँ, इसे नहीं पी सकती। फू बोलता है, अपनी मोम के बारे में सोचो, अभी भी वो शाओ के हाथों में है, वो कुछ भी कर सकती है अगर तुमने मेरी बात नहीं मानी। शाओ ड्रिंक में कुछ मिला देती है और बोलती है, एक गिलास पीने से कुछ हो थोड़ी जाएगा। टैंक पी लेती है। टैंक पीकर जाने लगती है। शाह बोलती है, इतनी भी क्या जल्दी है? क्लाइंट बोलता है, एक गिलास से क्या होगा? इसे तो पूरी बोतल पिलाओ। टैंक बोलती है, ये क्या है? वो दोनों क्लाइंट उसे परेशान करने लग जाते हैं। ये देखकर शाह को तो मज़े आ रहे होते हैं। शाह बोलती है, इन दोनों को तुम बहुत ही अच्छी लगी हो। ये दोनों तुम्हारे साथ रात बिताना चाहते हैं। वो बोलता है, तुम्हारी वजह से एक डील गई थी तो तुम्हारी वजह से एक डील मिलनी भी चाहिए ना? ये दोनों वहाँ से चले जाते हैं। वो क्लाइंट बदतमीजी करने लग जाते हैं, पर तभी शैन वहाँ आ जाता है और इन दोनों बंदों को धो देता है। टैंक होश में नहीं होती, शैन उसे रूम में लेकर आ जाता है। टैंक शैन को अपने क्लोज करती है और उसे किस करने वाली थी, लेकिन शैन इग्नोर कर कर जा रहा होता है, पर टैंक उसे पीछे से पकड़ लेती है और बोलती है, आज मेरे साथ ही रहो ना। लेकिन शैन वॉशरूम में जाकर बात लेने लग जाता है और वापस रूम में आता है तो टैंक कहीं नहीं मिलती। तभी टैंक अचानक से उसके ऊपर आकर बैठ जाती है। शैन बोलता है, ये तुम क्या कर रही हो? मुझे प्रवोक मत करो, वरना तुम्हारे लिए ठीक नहीं होगा। टैंक शैन को छोड़ ही नहीं रही होती, इसीलिए वो उसे वॉशरूम में लाता है। यहाँ भी टैंक शैन को पकड़ रही होती है। शैन उसके फेस पर पानी फेंकता है। होश में आ जाओ तुम। टैंक को होश आ जाता है, लेकिन बेचारी अब बहुत ही ज़्यादा शर्मिंदा हो रही होती है। शैन बोलते क्या है ये? मैं आज रात नहीं आता तो पता नहीं तुम्हारे साथ क्या हो जाता। टैंक बोलती है, मैं फू और शाओ की बातों में आ गई थी। शैन बोलता है, मुझे लगा था तुम स्मार्ट हो, पर ऐसी नहीं हो। टैंक बोलती है, अब से केयरफुल रहूँगी। शैन बोलता है, ठीक है, शावर ले लो पाँच मिनट में, वरना मैं अंदर आ जाऊँगा। टैंग ओके बोल देती है, उसे याद आता है, वो अपने कपड़े तो लाई नहीं है। वो टावल पहनकर बाहर आती है, उसे शैन कहीं नहीं दिखता तो वो नाइट ड्रेस ढूँढने लगती है। तभी शैन बोलता है, क्या हुआ? टैंग का टावल नीचे गिर जाता है, शायद उसे घुरने लग जाता है। टैंग उसकी आँखें बंद करने जाती है, पर उसके ऊपर ही गिर जाती है। मुझे ऐसे मत देखो, पर शैन की नज़र तो हटी नहीं रही होती। बाहर आकर भी टैंग के बारे में ही सोच रहा होता है। ये दोनों अब बहुत ही ज़्यादा नर्वस हो रहे होते हैं। शैन पूछता तुम फू से क्यों माफ़ी मांगने गई थी? टैंग बोलती है, मेरी मोम की वजह से। शैन बोलता है, मुझे पता लग गया है तुम्हारी मोम की हेल्थ ठीक नहीं है, तभी तुम्हारे डैड ने उनसे डिवोर्स पेपर साइन करवा लिए थे। टैंग बोलती है, मुझे पता है, जब मोम हॉस्पिटल में थी तो वो अपनी मिस्टर्स के साथ मज़े कर रहे थे। शाह मुझे अपनी मोम की धमकी देकर सभी काम करवा रही थी। शैन बताता है, उन्हें अभी तक ड्रग दिया जा रहा था, जिसकी वजह से तुम्हारी मोम की ऐसी हालत हो गई थी। ये सुनकर टैंक हैरान हो जाती है, ऐसा कौन कर सकता है? तब यहाँ टैंक की मोम आ जाती है। पहले वो टैंक को पहचान जाती है, पर कुछ टाइम बाद बोलती है, तुम कौन हो और मुझे हक क्यों कर रही हो? टैंक को बहुत ही ज़्यादा बुरा लगता है और बोलती है, मुझे पता नहीं था डैड इतने ज़्यादा क्रूल भी हो सकते हैं, पर मैं मोम को ठीक कर कर रहूँगी।
शैन बोलता है, मैं तुम्हारे साथ हूँ। टैंग बोलता है, अब उन दोनों को शौक लगने वाला है, क्योंकि टैंग की मोम अब उन दोनों के पास नहीं थी। शैन बोलता है, जो डिज़ाइनिंग कंपटीशन होने वाला है, तुम उसमें विनर होनी चाहिए। टैंग बोलती है, मैं पूरी तैयारी करूँगी। शाओफू के साथ मज़े कर रही होती है, तभी उसे कॉल आता है, जिस क्लाइंट के साथ वो टैंक को छोड़कर आए थे, वो क्लाइंट पुलिस स्टेशन में है। इवन टैंक भी भाग गई थी। ये सुनकर शाओ बोलती है, जितनी बार ट्राई कर लो, ये टैंक की बच्ची बचकर भाग जाती है। वो सब कुछ फू को बता रही होती है। तभी शाओ की मोम का कॉल आता है। टैंक की मोम पूरे घर में कहीं भी नहीं है। इवन कैमरा रिकॉर्डिंग भी डिलीट हो चुकी है। तुम्हारे डैड बहुत गुस्से में है। आज रात तुम घर मत आना। शाओ को बहुत ज़्यादा गुस्सा आता है। मुझे कुछ करना ही होगा। फू बोलता है, डिज़ाइनिंग कंपटीशन आने वाला है। तुम बार बार मैरिज की बात करती हो। अगर तुम इस कंपटीशन में फ़र्स्ट आई तो मैं हमारी शादी की अनाउंसमेंट कर दूँगा। शाओ तो खुश हो जाती है। डैड का बर्थडे आने वाला है। गिफ्ट लेने के लिए जाना होगा। फू ओके बोल देता है। मॉर्निंग में टैंग एक एंटीक शॉप पर जाती है ग्रैंडमा के लिए गिफ्ट लेने। एक्चुअली ने शैन ने अपना क्रेडिट कार्ड दिया था, जिसकी लिमिट अनलिमिटेड थी। वो चेक करना चाहती थी ये चलता भी है या नहीं। टैंग को एक मिनी पोट बहुत ही ज़्यादा पसंद आता है। तभी शाओ आकर बोलती है, ये मुझे चाहिए। टैंक तो मुँह बनाने लग जाती है, ये फिर से मिल गई। शाओ तो टैंक को बुली करने लग जाती है, तुम ये सब अफोर्ड भी कर पाओगी क्या? तुम्हें तो डैड ने घर से निकाल दिया है ना, अब कहाँ से आएँगे इतने पैसे? तुम्हारे उस हस्बैंड ने तो तुम्हें दिए नहीं होंगे ना पैसे। टैंक को भी गुस्सा आ रहा था, पर वो कुछ भी तमाशा नहीं करना चाहती थी, इसलिए चुप ही रहती है। पर शाओ की बोलती तो बंद ही नहीं हो रही थी। वो टैंक को बोलती है, ये ड्रेस काफ़ी एक्सपेंसिव लगती है, कहाँ से ली है? टैंक शाओ को इग्नोर कर कर दूसरा कुछ खरीदने वाली थी। शाओ वहाँ पर भी बोलती है, मैं इसके दुगने पैसे दूँगी। वो एम्प्लॉय बोलती है, सॉरी, हम ये आपको नहीं दे सकते। टैंक बोलती है, पर ये पहले मैंने लिया था। ये सब शैन भी देख रहा होता है। शाओ पेमेंट करने के लिए अपना कार्ड निकालती है, जो कि टैंक का ही था, और बोलती है, तुम्हारे नाम अब कुछ भी नहीं है, ये बात भूलना नहीं। वो एम्प्लॉय बोलती है, कार्ड में तो पैसे ही नहीं है। शाओ को तो एम्बेरसमेंट होने लग जाती है। टैंक बोलती है, क्या हुआ, पैसे तुम पहले ही उड़ा चुकी हो ना? शाओ बोलती है, वैसे भी ये सब इतना अच्छा नहीं है, तुम ही ले लो। टैंक तो उसे चाटा लगा देती है, तुम मुझे इतनी आसानी से बुली नहीं कर सकती हो। तभी यहाँ शैन का फ्रेंड आता है, वो टैंक को जानता था। ये देखकर शाओ टैंक को नीचा दिखाने लग जाती है, ये क्या, तुम अपने हस्बैंड को छोड़कर किसी और मैन के साथ हो? ये बात शैन को पता चली तो टैंक बोलती है, तुम्हारी तो सोच ही गंदी है। तभी यहाँ शैन आता है। शाओ बोलती है, देखो तुम्हारी वाइफ किसी और मैन के साथ है। शैन बोलता है, ये शॉप इसी की है, इवन ये मेरा फ्रेंड भी है। शाओ बोलती है, ठीक है मैं चलती हूँ। शैन बोलता है, इतनी भी क्या जल्दी है, मैं भूला नहीं हूँ तुमने मेरी वाइफ के साथ लास्ट नाइट क्या किया था।
शैन अपने आदमी को ऑर्डर देता है, इस लड़की की धुलाई करो। फिर क्या उसके बंदे तमाचे पर तमाचे शाओ को मारने लग जाते हैं। बेचारी शाओ की तो हालत ही खराब हो जाती है। तभी यहाँ फू आ जाता है, ये क्या मेरी फियांसी के साथ आप ऐसा बिहेवियर कैसे कर सकते हो, मैं तुम्हें नहीं छोड़ने वाला। तभी फ्रेंड बोलता है, ये मेरी जगह है। फू समझ जाता है ये बहुत ही ज्यादा पावरफुल पॉलिटिशियन एंड बिजनेसमैन था। फ्रेंड बोलता है, पैसे तो देकर जाओ, तुम्हारी फियांसी ने ये एंटिक पीस तोड़ दिया है। बेचारे फू को पैसे भी भरने पड़ते हैं। फ्रेंड उस एम्प्लॉय को जॉब से निकालने वाला था, पर शैन बोलता है ऐसा मत करो। ये देखकर वो एम्प्लॉय टैंक को thank you कहने लगती है। शाओ घर आकर अपनी मोम को दिखाती है, देखो ना उस टैंक का ज्यादा ही बढ़ रहा है, उसने अपने पति से मुझे कितना पिटवाया है। लेकिन फू को तो शाओ से ज्यादा उसके डिजाइनिंग कॉम्पिटिशन की पड़ी थी, क्या आप तुम पार्टिसिपेट नहीं कर पाओगी? शाओ की मोम बोलती है, मेरे पास अच्छा आइडिया है, क्यों ना हम शाओ के डिजाइन को बदल दे, पर उसके लिए भी कोई अच्छा डिजाइनर चाहिए होगा। फू बोलता है, मुझे पता है क्या करना है। फू एक डिजाइनर को मिलने के लिए आता है। वो बंदा बोलता है, बताओ क्यों बुलाया है? फू बोलता है, तुम्हें मेरी फैंसी के लिए डिजाइन बनाने होंगे। वो बंदा बोलता है, भला मैं ऐसा क्यों करूं? वो बंदा शेन को पसंद नहीं करता था, इसलिए फू ऐसे तैसे कर कर उसे मनाने लग जाता है। शेन अपनी वाइफ से मिलने के लिए आता है। यहाँ पर शेन की सारी फैमिली होती है जो शेन को सुनाने लग जाती है, तुम्हारी वाइफ शादी से पहले कैसे प्रेग्नेंट हो गई? इवन ग्रैंडमा भी बोल रही होती है, हम ऐसी लड़की को अपनी बहू नहीं मानते। शैन बोलता है, ठीक है फिर हम यहाँ नहीं रहेंगे। वो जाने लगता है, पर शैन को डैड रोक लेते हैं। टैंग सोचती है, ये तो मेरी फैमिली से भी ज्यादा अजीब है, कहाँ फंस गई। शैन अपनी वाइफ को बोलता है, चलो यहाँ से। टैंग बोलती है, नहीं मैं पहले तुम्हारी ग्रैंडमा को गिफ्ट दूंगी। टैंग सभी को सुनाने लगती है, इवन शैन के डैड को भी नहीं छोड़ती। टैंग शैन की स्टेप मोम को बोलती है, आप इस फैमिली में पैसों की वजह से है ना, वरना मुझे नहीं लगता आपको कोई रिस्पेक्ट भी करता होगा। स्टेप मोम तो थप्पड़ मार देती है। तभी शैन आकर बोलता है, तुम ठीक तो हो ना? वो अपने स्टेप मोम पर चिल्लाने लग जाता है, एक गलती एक बार तो कर दी है, पर दोबारा मत करना। स्टेप मोम बोलती है, तुम मुझे रोकोगे? वो दोबारा मारने वाली थी, पर टैंग उनका हाथ पकड़कर बोलती है, आप मुझे बदतमीज समझेंगी, पर मैं भी थप्पड़ मार सकती हूँ आपको। ग्रैंडमा यहाँ नहीं थी, इसलिए टैंग गिफ्ट छोड़कर जा रही होती है। तभी ग्रैंडमा आकर बोलती है, मैं भी देखती हूँ कौन मेरी बहू को यहाँ से निकालेगा। स्टेप मोम की तो बोलती ही बंद हो जाती है। इवन डैड भी कुछ नहीं बोल पा रहे थे। मेरा गिफ्ट जो तुमने गिराया है उसे उठाओ। टैंग सोचती है, शैन की फैमिली में यही एक अच्छी है। ग्रैंडमा बोलती है, सच में तुम प्रेग्नेंट हो? टैंग हाँ बोल देती है। ग्रैंडमा बोलती है, ये मेरे शैन का बच्चा है क्या? शैन बोलता है, हाँ और किसका होगा। ग्रैंडमा टैंग को बोलती है, तुम कितनी दुबली पतली हो, अच्छे से खाना खाया करो।
तभी वो डिजाइनर वहाँ जाता है जो फू से मिलने गया था। ये और कोई नहीं, शैन का स्टेप ब्रदर मिन होता है। स्टेप मोम बोलती है, देखो ना तुम्हारा भाई किस लड़की को घर में लाया है। टैंग मिन को देखता है। मिन का नाम तो एक दो मर्डर केस में भी होता है। मिन टैंग से मिलता है। ग्रैंडमा को तो टैंक कुछ ज्यादा ही पसंद आ रही थी। टैंक के घर में कोई आ जाता है और टैंक के डिजाइन की फोटो ले लेता है। जैसे ही ग्रैंडमा जाती है, शैन बोलता है, एक्टिंग मत करो मोम, ग्रैंडमा के सामने अच्छे बनने का। मिन बोलता है, तुम इस फैमिली के नाजायज बच्चे हो, सब कुछ गो फैमिली का मुझे ही मिलने वाला है। शैन बोलता है, हो सकता है, पर ग्रैंडमा को परपोता तो हम ही देने वाले हैं, तो ज्यादा प्रॉपर्टी तो हमें ही मिलेगी। शैन टैंग को लेकर चला जाता है। तभी मिन को मैसेज आता है। घर आकर शैन बोलता है, डिजाइन रेडी है ना? टैंग बोलती है, हाँ देखो। टैंग उसे दिखाने लग जाती है। अगले दिन मिन फू और शाओ से मिलता है। इवन उसके पास टैंग के डिजाइन की कॉपी भी थी। शाओ तो खुश हो जाती है, क्या बात है, अब मैं टैंग को मजा चखाऊंगी। मिन ये सब इसलिए कर रहा था क्योंकि उसे फू कंपनी के साथ प्रोजेक्ट करना था, ताकि वो दिखा सके वो शैन से कम नहीं है किसी मामले में। फू को कॉल आ जाता है, इसलिए वो चला जाता है। यहाँ टैंग भी होती है जो सब कुछ सुन रही होती है। शाओ सोचती है मिन गु फैमिली का लीगल बेटा है, इवन हैंडसम भी है, इसे पटा लिया तो काम आसान हो जाएगा। ये सब देखकर टैंग को तो चक्कर ही आने वाले थे। शाओ बोलती है, तुमने मेरी हेल्प की है, thank you, और फ्लर्ट करने लग जाती है। मिन भी सब समझ जाता है और उसे रात में मिलने के लिए बुला लेता है। शाओ ओके बोल देती है। तभी फू आकर बोलता है, तुम्हारा फेस इतना रेड क्यों हो गया है? शाओ बोलती है, वो गर्मी है ना ज्यादा। शाओ मिन को इशारा कर कर चली जाती है। शाओ तो बहुत ज्यादा खुश थी, उसे कुछ मेहनत भी नहीं करनी पड़ी और टैंक के डिजाइन भी मिल गए। फू बोलता है, अब कंपटीशन वाले दिन पता चलेगा, देखना टैंक का फेस तो देखने लायक होगा। शाओ फू को बोलती है, तुम ना होते तो पता नहीं क्या ही होता। फू बोलता है, किससे मेरा क्या होगा, आज रात तुम्हें मेरे साथ ही सोना होगा। शाओ बोलती है, मैं भी रहना चाहती हूँ पर मुझे कुछ जरूरी काम है। फू ओके बोल देता है। शाओ रेडी होकर वहाँ जा रही थी, उसके पीछे टैंक भी होती है। शैन बोलता है, क्या ये सब करना जरूरी है? टैंग बोलती है, चुप रहो, मुझे शाओ के बारे में सब जानना है, चलो उसके पीछे। शाओ मिन से मिलने के लिए प्राइवेट रूम में आ जाती है और बोलती है, ज्यादा वेट तो नहीं किया ना? मिन शाओ को अपने क्लोज कर कर बोलता है, क्या तुम्हें फू से डर नहीं लगता? शाओ बोलती है, वो इतना ज्यादा पावरफुल नहीं है जो मैं उससे डरूं, वैसे भी अगर तुम नहीं होते तो मुझे टैंक के डिजाइन कभी नहीं मिलते। ये दोनों रोमांटिक होने लग जाते हैं। उस रूम में कैमरा भी होता है। अगले दिन शेन टैंक को बोलता है, डिजाइनिंग कंपटीशन होने वाला है, तुम मेरी वाइफ हो इसलिए अच्छी सी ड्रेस लेना। टैंग बोलती है, तुम कुछ ज्यादा ही पैसे उड़ा रहे हो। शैन बोलता, भूलो मत, तुम गु फैमिली की बहू हो। शैन को एक कॉल आ जाता है। टैंक ड्रेस ट्राई कर रही होती है। एम्प्लॉय बोलती है, आपका फिगर अच्छा है, सभी ड्रेस आप पर बहुत ही अच्छी लगेंगी। टैंक बोलती है, मैं प्रेग्नेंट हूँ। तब यहाँ शाओ भी टपक जाती है, तुम यहाँ भी पहुँच गई, मुझे नहीं लगा था तुम इतनी एक्सपेंसिव शॉप पर भी आ सकती हो।
टैंग बोलती है, क्योंकि मेरा क्रेडिट कार्ड अनलिमिटेड है। शाओ बोलती है, देखो ना, अब मुझे मजा नहीं आएगा शॉपिंग करने में। फू बोलता है, कोई नहीं, मैं तुम्हारे लिए एक दिन के लिए शॉप बुक करवा देता हूँ। एम्प्लॉय बोलती है, ये फैसिलिटी हमारी शॉप पर नहीं है। वो उस एम्प्लॉय के फेस पर पैसे फेंक देता है। टैंग बोलती है, बहुत हो गया। टैंग को तो गुस्सा आ रहा था, वो टैंग को हिट करने वाला था, पर टैंग उसके प्राइवेट पार्ट पर हिट कर देती है। फू की हालत खराब हो जाती है। शाओ बोलती है, तुमने ये क्या किया, और थप्पड़ मारने वाली थी। टैंग बोलती है, सोचना भी मत, भूल गई पिछली बार तुम्हें कितने चाटे पड़े थे। शाओ तो डर जाती है। टैंग बोलती है, वैसे भी आज तक मेरे डिजाइन पर ही अपना नाम बनाती हुई आई हो ना, अब कंपटीशन में देखते हैं। शाओ बोलती है, ये कंपटीशन तो मैं ही जीतूंगी। टैंग बोलती है, वो तो पता चल जाएगा। ये दोनों जा रहे थे, तभी शेन आकर बोलता है, कौन मेरी वाइफ को परेशान कर रहा है। शाओ को पिछली बार वाली धुलाई याद आ जाती है, इसलिए डर रही होती है। वो टैंग को बोलता है, तुम भूल गई क्या, एक टाइम पर तुम मुझसे प्यार करती थी। टैंग फू के क्लोज आकर बोलती है, ये बात मैं कैसे भूल सकती हूँ, और फिर से उसे लगा देती है। शैन बोलता है, इन दोनों कचरे को बाहर फेंको। फू बोलता है, ये तुम सही नहीं कर रहे हो। टैंग बोलता है, मुझे इतना बोलने से बेटर है अपनी फियांसी पर ध्यान दो, कहीं किसी और के साथ ना चली जाए। शाओ बोलती है, जान तुम इसकी बात पर ध्यान मत दो, ये कुछ भी बोल रहा है। फू बोलता है, तुम दोनों को तो मैं बाद में देख लूंगा। शाओ घर पर आकर गुस्सा कर रही होती है, इस टैंक के तो पर निकल आए हैं। उसकी मोम बोलती है, क्या हुआ बेटा? शाओ बताती है, टैंग ने मुझे आज शॉप से बाहर निकलवा दिया, जब से वो गु फैमिली में गई है ना, तब से वो मुझे परेशान किए जा रही है। मोम बोलती है, कोई नहीं, तुम कंपटीशन पर ध्यान दो। शाओ बोलती है, टैंग की मोम जब से हमारे हाथ से गई है ना, तब से वो टैंक कुछ ज्यादा ही उछल रही है। मोम बोलती है, हम उसे जल्दी से ढूंढ लेंगे, वैसे तुम बताओ मिन के साथ कैसा चल रहा है? शाओ बोलती है, सब ठीक है, उससे हमारा ज्यादा ही प्रॉफिट होगा, लेकिन अभी फू को नहीं छोड़ सकती, पर एक बार सब ठीक हो जाए उसके बाद मैं मिन से शादी करने वाली हूँ। मोम बोलती है, मेरी बेटी कितनी ज्यादा सुंदर है, कोई भी लड़का तुम्हारी इस ब्यूटी पर कायल हो जाता है। शाओ बोलती है, मोम एक बार मैं मिन से शादी कर लूँ, उसके बाद वो टैंग भी कुछ नहीं कर पाएगी। सभी रिपोर्टर्स फैशन शो में आए होते हैं। जैसे ही टैंग और शेन वहां पहुंचते हैं, सभी उन पर सवालों की बारिश कर देते हैं, पर शेन सभी को इग्नोर कर देता है। बाद में जब शाओ और फू भी वहां पहुंच जाते हैं तो सभी लोग शाओ और फू के रिलेशनशिप के बारे में जानना चाहते थे। फू ने बताने ही वाला था कि वो शादी करने वाला है, पर शाओ उसे रोक देती है, हम बस अच्छे दोस्त हैं। फू शाओ को बोलता है, ये क्या, हम कब से दोस्त बन गए? शाओ बोलती है, तुमने ही तो कहा था ना कंपटीशन के बाद ही हम एंगेजमेंट की अनाउंसमेंट करेंगे, पर एक्चुअली में तो शाओ अब मिन से शादी करना चाहती थी, इसीलिए वो फू को अवॉइड कर रही होती है। कंपटीशन स्टार्ट होता है, मॉडल्स आती है। शाओ के डिजाइन देखकर सभी तारीफ करने लग जाते हैं, इवन उसके साथ काम भी करना चाहते थे। ये सब देखकर टैंग तो हैरान हो जाती है, क्योंकि ये सारे डिजाइन तो उसके थे। टैंग की मॉडल्स को देखकर सभी लोग बोलने लग जाते हैं, ये क्या, ये तो शाओ के डिज़ाइन है ना। शाओ तो एक्टिंग करने लग जाती है। माना कि तुम मेरी बहन हो, सारा काम भी तुमने मेरे पास से सीखा है, पर तुम्हें ये सब नहीं करना चाहिए था। टैंग बोलती, क्या बकवास कर रही हो? डिज़ाइन मेरे थे जो तुमने चुरा लिए और मुझ पर ही इल्ज़ाम डाल रही हो। शाओ तो रोने धोने की नोटंकी करने लग जाती है। मैंने इतनी मेहनत की और तुमने चुरा ली। शैन बोलता है, अब हम क्या करेंगे? शाओ तो फू के गले लग जाती है और मासूम बनने लगी थी। फू बोलते तुम्हें ऐसा नहीं करना चाहिए। टैंग बोलती है, ये तुम बोल रहे हो? सभी टैंग के बारे में बातें करने लग जाते हैं। ये कैसी बहन है? आज के बाद हम इसके साथ काम नहीं करेंगे। टैंग बोलती है, मैं लास्ट चांस दे रही हूँ, सबको सच बता दो, तुमने मेरे डिज़ाइन चुराए हैं। शाओ सोचती है, कहीं इसके पास कोई एविडेंस तो नहीं है ना मेरे अगेंस्ट? ऐसा कैसे हो सकता है? ये सोचने के बाद बोलती है, मैं क्या सच बताऊं, सच तो तुम बताओ ना, तुमने मेरे डिजाइन कॉपी किए हैं, बोल दो सबके सामने, मैं तुम्हें माफ कर दूंगी, आखिरकार तुम मेरी बहन हो। टैंग बोलती है, ओके, बाद में ये मत कहना मैंने तुम्हें चांस नहीं दिया था। टैंग एक वीडियो चलाती है जिसमें जो बंदा डिजाइन चुराने गया था उसको पकड़ लिया गया था और वो बोलता है, ये सब मुझे शाओ ने करने को कहा था। शाओ बोलती है, ये क्या, मैंने कुछ भी नहीं किया है। सभी बातें करने लग जाते हैं, हम तो टैंग को गलत समझ रहे थे, पर ये डिजाइन तो शाओ ने ही चुराए थे। टैंग बोलती अगर तुम अभी भी अपनी गलती नहीं मान रही हो तो मेरे पास दूसरा ऑप्शन भी है। यहाँ वो वीडियो दिखाती है जिसमें शाओ मिन के साथ थी, जिसमें वो बोल रही होती है, मुझे फू से डर नहीं लगता क्योंकि वो मिन जितना पावरफुल नहीं है, इसीलिए मैं तुमसे शादी करूंगी। बस एक बार मैं डिजाइनिंग कंपटीशन में फर्स्ट आ जाऊं, क्योंकि फू मेरी हेल्प कर रहा है टैंग के डिजाइन को चुराने में। टैंग बोलती है, क्या अब यकीन हो गया तुम्हें? फू बोलता है, ये क्या चल रहा है? शाओ बोलती है, मैंने कुछ नहीं किया, ये वीडियो फेक है। फू से थप्पड़ मारता है, तुम मुझे चीट कर रही थी, मैंने तुम्हारे लिए टैंग को छोड़ दिया। शाओ तो उसे मनाने लग जाती है, मुझ पर यकीन करो जान, मैं तुमसे ही प्यार करती हूँ। फू बोलता है, वो तो मैंने देख ही लिया तुम कितना प्यार करती हो। फू टैंग से माफी मांगने लग जाता है, मैंने तुम्हें गलत समझा पर आज भी तुम्हें ही पसंद करता हूँ, तुम मेरे पास वापस आ जाओ ना। शान बोलता है, भूलो मत, अब ये मेरी वाइफ है। टैंग बोलती है, तुम तो प्रॉपर्टी की वजह से मुझसे शादी करने वाले थे ना। फू बोलता है, नहीं, शाओ ने मुझे फंसा लिया था। शाओ बोलती है, तुम तो मुझसे शादी करने वाले थे ना। फू बोलता है, तुम तो मिन के साथ मजे कर रही थी ना। शाओ टैंग को मारने वाली थी, फू से रोक लेता है, मेरी टैंक को टच भी मत करना। टैंक अपने डिजाइन फेंक देती है, क्योंकि तुमने ये डिजाइन चुरा लिए हैं तो अब ये किसी काम के नहीं, कचरे के बराबर हैं। और अपने न्यू मॉडल्स को बुलाती है। एक्चुअली में टैंग ने बैकअप प्लान रखा हुआ था। मॉडल्स के ड्रेस देखकर सब इम्प्रेस हो जाते हैं। शाह बोलती है, तुमने ये जानकर किया है ना मुझे एम्बेरस करने के लिए। टैंग बोलती है, तुमने भी शादी वाले दिन यही किया था ना।
अब निकलो यहाँ से। सभी लोग टैंक के साथ कॉन्ट्रैक्ट साइन करना चाहते थे। टैंक बोलती है, अब मैं गू ग्रुप के साथ काम करूँगी, आप सब वहीं आ जाना। टैंक ने तो शेन की हेल्प कर दी थी उसकी कंपनी का नाम लेकर। टैंक बोलती है, हस्बैंड जी कैसी लगी मेरी डिजाइन? शैन बोलता है, कमाल का। वो जा रहा होता है, शाओ उसे रोक लेती है। वो झूठ बोल रही है, उसकी बात पर यकीन मत करना। वो बोलता है, ये बताओ तुम कब से मिन के साथ हो? शाओ बोलती है, ऐसा कुछ भी नहीं है। फू बोलता है, अब भी तुम मुझे बेवकूफ समझती हो क्या? और उसे छोड़कर चला जाता है। बेचारी शाओ तो चिल्लाती रह जाती है। शाओ सब कुछ अपनी मोम को बता रही होती है। मोम बोलती है, ये सब टैंग ने किया है ना, उसकी इतनी हिम्मत कैसे हो गई? तभी डैड आ जाते हैं, ये क्या किया तुमने? स्टेप मोम बोलती है, इसमें शाओ की कोई गलती नहीं है, सब टैंग की वजह से हुआ है। डैड स्टेप मोम को तमाचा लगा देते हैं। शाओ ने उसके डिजाइन चुराए हैं और तुम कह रही हो इसमें टैंग की कोई गलती नहीं है, क्या बात है। स्टेप मोम बोलती है, तुमने मुझे थप्पड़ कैसे मारा? डैड बोलते हैं, मैं तो घर से भी निकालने वाला हूँ क्योंकि मेरी कंपनी में सारी डील अब टैंक को ही मिल रही है। ऐसे ही चलता रहा तो हम बैंकरप्ट हो जाएंगे। सैमो बोलते तो आप टैंक की हेल्प ले लो। डैड बोलते हैं, अच्छा हमने उसके साथ जो गलत किया है वो हमारी हेल्प क्यों करेगी? शाह बोलते हम उसकी मोम का यूज कर सकते हैं। यहाँ टैंक को भी पता चल गया था उसके डैड की कंपनी में क्या चल रहा है। तभी टैंक को उसके डैड का कॉल आता है, जल्दी घर पर आ जाओ, कंपनी को तुम्हारी हेल्प चाहिए। टैंक बोलती है, मैं कब से आपकी हेल्प करने लगी? डैड बोलते हैं, तुम्हारी माँ मेरे पास है। टैंक बोलती है, उन्हें कुछ मत करना, मैं आ रही हूँ। जबकि मोम तो टैंक के पास ही थी। टैंक अपने डैड के घर आ जाती है और स्टेप मोम तो कुछ ज्यादा ही मीठा बन रही होती है। टैंक बोलती है, रहने दो, ये एक्टिंग बंद करो। शाओ बोलती है, तुम ऐसी बातें कैसे कर रही हो? डैड उस पर चिल्लाते हैं, इसीलिए वो माफी मांगने लगती है। अब तो मैंने फू से भी ब्रेकअप कर लिया है। डैड बोलते हैं, ये तुम्हारी बहन है, माफ भी कर दो अब। टैंग बोलती है, आपने मुझे क्यों बुलाया है? डैड बोलते हैं, तुम्हें पता है ना मेरी कंपनी में क्या चल रहा है, वैसे भी अब तुम शन की वाइफ हो, उसे कहो ना मेरी कंपनी में इन्वेस्ट करे। टैंग बोलती है, आपने सोचा कैसे मैं ऐसा करूंगी? डैड बोलते हैं, वो तुम्हारी भी तो कंपनी है ना। टैंग बोलती है, मेरे नाम पर तो कुछ भी नहीं है। डैड बोलते हैं, मैं तुम्हारे नाम पर दो परसेंट शेयर्स कर दूंगा। टैंग बोलती है, इतने से क्या होगा, मुझे दस परसेंट चाहिए। डैड बोलते हैं, तुम अपनी माँ के बारे में सोचो और उसकी मोम को दिखाते हैं। टैंग बोलती है, कुछ भी कर दो, मैं शन से आपके लिए कोई हेल्प नहीं मांगने वाली। स्टेप मोम डैड को बोलती है, आप इसे दस परसेंट शेयर दे दो क्योंकि कंपनी नहीं रहेगी तो बचेगा ही क्या। डैड मान जाते हैं। इवन उन्होंने तो कॉन्ट्रैक्ट भी रेडी करवा लिया था। टैंक साइन कर देती है। डैड तो खुश हो जाते हैं, पर तभी शन पुलिस को लेकर आता है क्योंकि डैड ने मनी लॉन्ड्रिंग का जुर्म किया होता है। इवन डैड ने टैंक की मोम को भी गलत दवाइयां देकर उन्हें बीमार कर रखा था। डैड बोलती क्या है ये सब? शाह बोलती है, अभी हमने तुम्हारी मोम को दिखाया था, तुम्हें डर नहीं लगता? टैंक बोलती है, मुझे पता है वो भाग गई है, इसलिए झूठ मत बोलो।
शाह बोलती है, क्या एविडेंस है कि वो तुम्हारे पास है? टैंग के पास कोई एविडेंस नहीं था। पर शैन बोलता है, मैं हूँ ना तुम्हारे साथ। डैड तो चिल्लाने लग गए थे, मैंने कुछ भी नहीं किया। शैन उस डॉक्टर का फ़ोटो दिखाता है, अब कुछ याद आया आपको? तभी मोम भी आ जाती है, जो एकदम ठीक हो चुकी थी। टैंग की मोम बोलती है, तुम दूसरी शादी करना चाहते थे, इसीलिए तुमने मुझे पागल बना दिया ना, पर अब मैं ठीक हो गई हूँ। अब तो सभी को पुलिस स्टेशन जाना पड़ता है। टैंक बोलती है, आप ठीक कब हुई? मोम बोलती है, मैं पहले से ही ठीक थी, बस एक्टिंग कर रही थी। मुझे डर था वो तुम्हें मार ना दे और बाकी का ट्रीटमेंट शैन ने मेरा करवा दिया था। तभी शैन को किसी लड़की का कॉल आ जाता है, मैं वेट कर रही हूँ। उस लड़की के साथ मिन भी था। ये लड़की कोको होती है जो शैन की एक्स गर्लफ्रेंड है और उसकी चाइल्डहुड फ्रेंड भी। मिन कोको को बोलता है, आज भी शैन के दिल में तुम हो? कोको बोलती हाँ। मिन बोलता तुम्हें उसे अपने पास वापस बुलाना होगा, लेकिन हो सकता है तुम अब्रोड चली गई थी तो शैन तुम्हें भूल गया हो और अब तो शैन ने शादी भी कर ली है। कोको बोलती है, वो मुझे आज भी प्यार करता होगा। मिन बोलता है, पर सुना है शैन की वाइफ प्रेग्नेंट है। कोको बोलती है मतलब अब हमारे बीच कुछ नहीं हो सकता है। मिन बोलता है, एक लड़की है जो तुम्हारी हेल्प कर सकती है। कोको पूछती है, वो कौन है? तभी यहाँ पर शाऊ आ जाती है। कंपनी में अब टैंग ने सीईओ की पोजीशन ले ली होती है। किसी को भी प्रॉब्लम नहीं थी, क्योंकि टैंग की वजह से पहले भी इन लोगों को काफ़ी प्रॉफिट मिला था। सभी बहुत ज़्यादा खुश होते हैं। तभी यहाँ बहुत से एक्सपेंसिव गिफ्ट्स आते हैं। टैंग सोचती है, ये किसने दिए होंगे? मोम बोलती है, तुम्हें शन से मिलना चाहिए। टैंग शन के पास आती है और उसे डराने वाली थी, पर शन तो उसे ही डरा देता है और बोलता है, तुम्हें गिफ्ट पसंद आए? टैंग बोलती है, क्या वो सब तुमने भेजे थे? शैन बोलता है, तुम मेरी वाइफ हो तो इतना तो कर ही सकता हूँ ना। टैंग सोचती है, ये मेरी कितनी हेल्प कर रहा है, जबकि ये बच्चा भी शैन का नहीं है। शैन उसे कुछ बताने ही वाला था, तभी उसे पुलिस स्टेशन से कॉल आता है, शाओ भाग गई है। असिस्टेंट आकर बताता है, आपकी मोम को शाओ ने किडनैप कर लिया है। मोम एक वेयर हाउस में होती है। शाओ मोम को थप्पड़ मार कर बोलती है, ये सब आपकी वजह से हुआ है, आप पागल नहीं थी, एकदम ठीक थी। मोम बोलती है, तुम ये सब क्या कर रही हो? शाओ बोलती है, आप पागल होती तो मैं कभी भी आपको किडनैप नहीं करती। मोम बोलती है, अगर मारना है तो मार दो ना। शाओ बोलती है, इतनी भी क्या जल्दी है, पहले आपकी बेटी को तो निपटा दूं। टैंग को कॉल आता है, तुम्हारी मोम मेरे पास है, आके ले जाओ। टैंग आती है और बोलती है, तुम ये सब क्यों कर रही हो? शाओ बोलती है, तुमने मुझसे सब कुछ चुरा लिया है। टैंग बोलती है, वो सब मेरा ही था। शैन सोचता है, ये सब अकेले शाओ तो नहीं कर पाएगी, जरूर उसके पीछे कोई है। शैन शाओ के पास आने लगता है और बोलता है, तुमने ये सब अकेले नहीं किया, तुम अपने मोम डैड के बारे में सोचो क्या होगा उनका, तुम यहाँ से सीधा जेल जाओगी। शाओ बोलती है, नहीं ऐसा कुछ भी नहीं है, ये सब मैंने नहीं किया।
शैन बोलता है, तुम अकेले तो कुछ नहीं कर सकती हो। शाओ मोम को मारने वाली थी, पर शैन उसे बचा लेता है और टैंग को बाहर जाने को बोल देता है। टैंग बाहर आती है मोम को लेकर, तभी आग लग जाती है। टैंग वापस आती है और शैन को देखती है। उसकी हालत बहुत ज़्यादा खराब थी। शैन बोलता है, ये सब मिन ने किया है। कुछ टाइम पहले शैन जब शाओ को पूछ रहा होता है, बताओ तुम्हारे साथ कौन मिला हुआ है? तब मिन ने ही उसे पीछे से मारा था और बोलता है, कुछ राज कभी बाहर नहीं आ पाते और तुम भी यहाँ से बाहर नहीं जा पाओगे। और यहाँ आग लगा देता है। टैंक बोलती है, चलो मेरे साथ। शैन बोलता है, तुम्हें पता है जिस लड़की के साथ तुमने वन नाइट स्टैंड किया था, वो मैं था। अब तो तुम्हें मुझसे नफरत होगी ना? टैंक बोलती है, ऐसा कुछ भी नहीं है। तभी शैन बेहोश हो जाता है। शाओ मिन को बोलती है, अब हम शादी करेंगे ना? और तुमने कहा था उसके बाद हम अब्रोड चले जाएँगे। मिन बोलता है, पर तुम्हारे मोम डैड? शाओ बोलती है, मैं उनसे मिलने के लिए आती रहूँगी। पर तभी मिन शाओ को चाकू मार देता है। शाओ बोलती है, तुमने ये क्यों किया? तुमने मुझसे प्यार किया था ना? मिन बोलता, मुझे अच्छे से पता है तुम मेरे पीछे इसीलिए थी क्योंकि मेरे पास पैसे हैं, वरना तुम तो मुझे देखती भी नहीं, इसीलिए मैंने ये सब किया। मिन शाओ को मार देता है और बोलता है, अब वो ग्रुप का सब कुछ मेरा होगा। तभी यहाँ कोको आ जाती है। वो तो बहुत ज्यादा डरी हुई होती है, क्या तुमने इसको मार दिया? मिन बोलता, नहीं, ये तो खुद ही मर गई, वैसे तुम्हें कुछ नहीं करने वाला मैं मैं तुमसे शादी करूंगा ना। एक्चुअली मैं कोको रिच फैमिली से होती है, इसलिए मीनू से शादी करना चाहता था ताकि और भी ज्यादा रिच बन जाए। मीन बोलता है, अब तो शैन भी नहीं रहा। कोको बोलती है, क्या तुमने उसे भी नहीं छोड़ा? मीन बोलता है, नहीं, शैन को तो शाओ ने मारा है। कोको ने सब कुछ रिकॉर्ड कर लिया होता है। न्यूज में आता है शैन मर गया है। ये सुनकर डैड को तो रोना आ रहा होता है, पर स्टेप मॉम बोलती है, अच्छा ही हुआ ये हमारी रेपुटेशन खराब करता था। डैड बोलते, तुम तो चुप ही रहो, वही अच्छा रहेगा। मिन बोलता है, डैड मुझे भी बहुत रोना आ रहा है, पर हमें शैन की कंपनी के बारे में सोचना चाहिए ना। कोको सब समझ रही होती है। शैन कोमा में होता है। टैंग ने जानकर ये न्यूज फैलाई होती है ताकि अब शैन को कोई भी हर्ट ना कर पाए। टैंग बोलती है, तुमने मुझे झूठ बोला, पर मैं तुम्हें माफ कर दूंगी हमारे बच्चे के लिए, इसलिए जल्दी से ठीक हो जाओ। टैंग घर पर आती है, तभी उसे कोको मिल जाती है। कोको बोलती है, मुझे भूख लगी है। टैंग दोनों के लिए नूडल्स बनाती है। कोको को टैंग पसंद आ जाती है और उसे बताती है, मैं शैन की एक्स गर्लफ्रेंड हूँ, पर अब तो शैन नहीं रहा, इसलिए अब तुमसे लड़ने का कोई मतलब नहीं है। वैसे भी ये सब मिन ने किया है, इसका एविडेंस मेरे पास है, मैंने तुम्हें भेज दिया है। टैंग वो रिकॉर्डिंग सुन रही होती है। मिन शैन के ऑफिस में आता है जहाँ टैंग भी होती है। मिन पूछता है, तुम यहाँ क्यों आई हो? टैंग बोलती है, मैं शैन की वाइफ हूँ तो मैं यहाँ क्यों नहीं आ सकती? मिन बोलता है, पर अब मुझे सब मिलने वाला है। टैंग बोलती है, मैं उसकी वाइफ हूँ ना, तो सब तो मुझे ही मिलेगा।
मिन बोलता है, पर तुम तो प्रेग्नेंट हो ना, वैसे भी दो दिन के बाद शेयर होल्डर्स की मीटिंग है, उसमें मुझे ही सीईओ बना दिया जाएगा। टैंग बोलती है, दो दिन बाद जो होगा वो देखा जाएगा, अभी तुम यहाँ से निकलो। टैंग मन में सोच रही होती है, शैन तुम्हें जल्दी से होश क्यों नहीं आ जाता? तभी यहाँ मोम डैड भी आ जाते हैं और बोलते हैं, तुम तो प्रेग्नेंट हो ना, तुम्हें कंपनी नहीं संभालनी चाहिए। शैन का ट्रीटमेंट चल रहा होता है, टैंग की मोम शैन के साथ थी। ऐसे ही दो दिन निकल जाते हैं और शेयर होल्डर की मीटिंग में सभी मिन को सीईओ बनाना चाहते थे। टैंग तो नर्वस हो रही होती है, किसी को भी कोई प्रॉब्लम नहीं थी मिन के सीईओ बनने से, पर तभी यहाँ शैन आ जाता है, मैं अभी मरा नहीं हूँ। मिन तो हैरान हो जाता है और बोलता है, भाई तुम आ गए। शैन मिन को बोलता है, तुमने ही तो मुझे मारने का ट्राई किया था ना। इवन वो रिकॉर्डिंग भी सभी को सुना देता है। डैड तो मिन को थप्पड़ मारती है और पुलिस मिन को ले जाती है। स्टेप मॉम बोलती है, मैंने मिन को कुछ भी नहीं कहा था। शैन बोलता है, ये मेरी कंपनी है, तुम यहाँ क्या कर रहे हो, निकलो यहाँ से। टैंग तो शैन के कान पकड़ लेती है, तुम्हारी चाइल्डहुड स्वीट हार्ट है ना, तुमने बताया भी नहीं मुझे। शैन बोलता है, मेरी माँ मुझे छोड़ दो। यहीं पर इस ब्यूटीफुल सी लव स्टोरी का दी एंड हो जाता है। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, न्यू अपडेट्स के लिए बेल आइकन का बटन प्रेस करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ, तब तक के लिए सारंगे बाय बाय।